नमस्ते, आप सभी लोगों का mom and daughter recipe channel में स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है gajar ka halwa। बहुत से लोग तो बनाते ही हैं गाजर का हलवा, लेकिन ये बहुत ही आसान तरीके से हम आपको बताएंगे कि बिना किसे हुए आप गाजर का हलवा किस तरह से घर पर बना सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए ये देखिए फ्रेंड्स, हमने गाजर ले लिया है और गाजर को हमने बहुत अच्छे से धो लिया था। धोने के बाद हमने इसको छिलनी से छील लिया है। ऊपर का छिलका आप उतार लीजिएगा और ऊपर नीचे का जितना भी थोड़ा सा दूसरा गंदा पार्ट रहता है उसको आप निकाल लेंगे चाकू से। और ये देखिए इस तरीके से आपको आपको छोटे पीस काट लेना है। मान के चलिए गाजर का, तो हम इस तरह से गोल गोल काट रहे हैं। तो आपको कम मेहनत में ही आपका गाजर का हलवा बहुत अच्छे तरीके से बन जाएगा। नहीं तो पीसने में काफ़ी टाइम लग जाता है, कई लोगों के हाथ में भी पेन हो जाता है, तो अब वो सब की झंझट नहीं रहेगी। आपको बस काटना है, छोटे पीस में काट लीजिएगा गाजर को। आपको जितना भी गाजर का हलवा बनाना है उतने गाजर आप काट लीजिए। तो ये देखिए हम इस तरीके से काट रहे हैं। आप चाहें तो आप इसको आड़ा कैसे भी काट सकते हैं, छोटा। काटने के बाद देखिए इसको हमने कुकर में डाल के डाल के इसको उबाल लेंगे हम। तो ये देखिए जितना भी पीस है आपके पास सारे को हम कुकर में डाल देंगे। बहुत ही आसान तरीका है ये गाजर का हलवा बनाने के लिए। आप पंद्रह मिनट में गाजर का हलवा बना के एकदम तैयार कर सकते हैं, वो भी एकदम हलवाई स्टाइल में, मार्केट की तरह ही स्वाद आएगा। अब देखिए हम थोड़ा सा इसमें दूध डाल रहे हैं। आप एक कटोरी भी ले सकते हैं, डेढ़ कटोरी, तो इतना हमने डाला है डेढ़ कटोरी के अंदाजन में। तो बस ज़्यादा भी नहीं डालिएगा, नहीं तो फिर वो दूध भी सीटी के साथ भी बाहर आता है। तो बस इतना दूध डाल के आपको कम से कम तीन से चार सीटी कर लेंगे तो जल्दी ही गाजर पक जाता है। बस कुकर का लिड बंद कर देंगे और सीटी कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए हमारा सीटी हमने कर लिया है, तीन चार सीटी इसका कर लिया है। अभी खोल के देखते हैं इसे, तो ये बहुत अच्छे तरीके से पक गया होगा। ये देखिए दूध के साथ बहुत अच्छे तरीके से ये पक चुका है। तो इसे आप थोड़ा सा चम्मच चला के देख लीजिएगा कि किस तरह से पका हुआ है। ये देखिए मैश हो जाना चाहिए आपके हाथों से, चम्मच की सहायता से, उस तरीके से ये पक जाना चाहिए।
ये देखिए हाथ से दबा के देखिए, एकदम हाथ से ही मसल रहा है, मतलब एकदम परफेक्ट तैयार है। तो इसे गैस पे चढ़ा देंगे और आप इसको चम्मच की सहायता से हो या घोटने की सहायता से हो, इसको दबा दबा के आपको पूरा चिकना मैश कर लेना है इसे। और इसे थोड़ा सा पकने देते हैं ताकि ये जो दूध है इसमें ये थोड़ा सा सूख जाए। इसके बाद हम इसको अदर कढ़ाई वगैरह में इसको फ्राई करेंगे। तो गाजर का हलवा सूख चुका था, तो अब देखिए हमने कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में हम देखिए थोड़ा सा घी डाल रहे हैं, थोड़ा इसको पिघलने देते हैं हम। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ये थोड़ा सा गर्म हो चुका था। अब हम जो dry fruits डालेंगे गाजर के हलवे में, उसे हम ये थोड़ा सा घी के साथ रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने से dry fruits का स्वाद बहुत अच्छा आता है। किसी भी स्वीट, किसी भी मिठाई में यदि आप इस तरह से डालेंगे तो स्वाद dry fruits का बहुत अच्छा आता है। कभी भी आप रोस्ट करके ही डालिए, चाहे वो खीर हो, हलवा हो या देखिए गाजर का हलवा। तो इसमें हमने थोड़ा सा नारियल का जो कीस रखा था एंड बादाम, काजू, जो भी आप डालना चाहें वो डाल के इस तरीके से देखिए हम रोस्ट कर लेंगे इसे। तो इसको निकाल लेते हैं हम। ये देखिए सारा निकाल लिया है। और इसी कढ़ाई में हम ये देखिए गाजर का जो हमने सुखा दिया था कुकर में, इसे हम कढ़ाई में शिफ्ट कर देंगे और थोड़ा घी के साथ इसे सेक लेंगे इसे। तो ये देखिए सारा जो मैश किया हुआ गाजर का हलवा है उसे हम कढ़ाई में डाल देंगे पूरा। ये देखिए डाल दिया हमने। थोड़ा सा घी के साथ इसे सेक लेते हैं तो फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ जाएगा घी का साथ में। तो इस तरीके से देखिए थोड़ा थोड़ा चम्मच चलाते रहेंगे हम बीच बीच में। अभी हम इसमें देखिए एक कटोरी शक्कर को डाल रहे हैं हम। मीठा आपको जैसे खाना है, थोड़ा ज़्यादा कम, तो उस तरीके से आप थोड़ा सा कम ज़्यादा गाजर के हलवे में कर सकते हैं शक्कर को। तो हमने एक कटोरी लिया है। तो इस तरीके से शक्कर का पानी भी छूटेगा, तो उसके साथ भी आपको पूरा सुखाते जाना है, क्योंकि गाजर का हलवा सूखा ही बहुत अच्छा लगता है। तो इसको एकदम खुला खुला फैला फैला के आपको सुखाते जाना है। सुखाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, अदरवाइज़ बाकी चीज़ों में तो बहुत कम टाइम में आपका बन के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए लो फ्लेम में आपको फैला के इस तरह से सुखाते जाना है। इसमें हमने ilaychi powder भी डाला है और थोड़ा सा mava डाला है, तो मावे से इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। तो चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे भी ये बहुत अच्छा लगता है। यदि mava डाल देंगे तो और भी एकदम मिठाई का स्वाद बढ़ जाता है। तो हमने इसमें डाल दिया था। एंड जो rosted dry fruits सेक के रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे।
तो ये थोड़ा सा नारियल का कीस हम ऊपर से डाल रहे हैं इसमें। तो ये देखिए सारी चीज़ें डाल के एकदम तैयार हो चुका है। अब सर्व करते हैं। देखिए गाजर का हलवा एकदम तैयार है। तो बस आप इसी ट्रिक से ज़रूर ट्राई कीजिए। अभी तो वैसे भी विंटर सीज़न है, गाजर का सीज़न चल रहा है, बनाइए और खाइए। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको हर तरह की रेसिपी हमारे चैनल पे मिलेगी। आपको कौन सी रेसिपी देखना है कमेंट्स कीजिएगा।